spice money का न्यू आईडी लेने के लिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना होगा रेड कलर पे। इसमें आधिकारिक आईडी लेने के लिए रजिस्ट्रेशन फॉर फ्री पर रेड कलर पर क्लिक करने के बाद कोई सा भी एक न्यू मोबाइल नंबर को इसमें एंटर करना होगा। एंटर कर देने के बाद इसमें हम मोबाइल नंबर को एंटर करने के बाद गेट स्टार्टेड पे हम क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी को इसमें एंटर करना होगा और प्रोसीड पर क्लिक करना होगा। पहले हम ओटीपी को एंटर करके प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद spice money Adhikari registration form आ जाएगा, बेसिक इन्फॉर्मेशन, और यहाँ पर फिल पे क्लिक करना होगा। बेसिक इन्फॉर्मेशन को कंप्लीट करना होगा, बेसिक इन्फॉर्मेशन, और इसमें क्लिक ए लाइव सेल्फी, पहले लाइव सेल्फी लेना होगा और इसमें नाम, male female, date of birth और इंडिविजुअल को सिलेक्ट करना होगा। पहले हम लाइव सेल्फी को स्कैन कर लेंगे इस तरह से, यहाँ पर आ जाएगा क्लिक करने के बाद, और इस तरह से यहाँ पे लाइव सेल्फी को स्कैन कर लेना है। इस तरह से स्कैन कर लेने के बाद यहाँ पे जो भी नाम होगा यहाँ पे नाम टाइप करना होगा और इसमें मेल फीमेल सिलेक्ट करने के बाद जो भी डेट ऑफ बर्थ होगा डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना होगा। इस तरह से डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे इंडिविजुअल को सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं इंडिविजुअल को सिलेक्ट करने के बाद कॉन्फर्म एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन होगा, इसमें इंडिविजुअल सिलेक्ट करके कॉन्फर्म एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। इसमें पूरा हमने टाइप कर दिया है। यहाँ पर देखिए स्कैन भी हमने ले लिया है, नाम भी लिख दिया है, male female date of birth individual और कॉन्फर्म एंड कंटिन्यू पर हम क्लिक कर लिया है। और इस तरह से बेसिक इन्फॉर्मेशन फॉर्म भी कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पे वर्क प्लेस डिटेल, अभी यहाँ पे वर्क प्लेस डिटेल को कंप्लीट करना होगा। इसमें फिल पर क्लिक कर लिया है। जो भी आपका शॉप का नाम होगा वो आपका शॉप का नाम दे दीजिए। अगर शॉप का नाम नहीं है आपका नाम भी यहाँ पे लिख सकते हैं। और ये डेट और ओपन टाइम क्लोज टाइम ऐसे ही रहना देना है। और इसमें पिन कोड को टाइप करने के बाद एड्रेस देने के बाद और डिक्लेरेशन को यहाँ पे अपलोड पर क्लिक करना होगा। और इसमें बॉक्स को क्लिक करके इसमें कॉन्फर्म एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना होगा। इसमें हम पिन कोड को दे देंगे इस तरह से पिन कोड, यहाँ पे शॉप का नाम और पिन कोड देने के बाद और इसमें ग्राम पंचायत का नाम और एस जो भी लोकेशन होगा लोकेशन देने के बाद इसमें डिक्लेरेशन फॉर्म आ जाएगा। डिक्लेरेशन पे अपलोड पर क्लिक कर लेंगे और नीचे पर प्रोसीड पर हम क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पे कोई सा भी एक सिग्नेचर को इस तरह से सिग्नेचर कर लेना है। सिग्नेचर करने के बाद यहाँ पे सेव कर सकते हैं। सेव बटन में क्लिक करने के बाद इस तरह से सेव डिक्लेरेशन को कंप्लीट करना होगा। और इसमें बॉक्स को सिलेक्ट करके I agree shop work place address पे क्लिक करके इसमें कॉन्फर्म एंड कंटिन्यू पर क्लिक करके yes I am at my shop work place पर इसमें क्लिक करने के बाद इसमें लोकेशन को ऑन करना होगा।
इस तरह से लोकेशन को ऑन करने के बाद ऑटोमेटिक यहाँ से ये मैप ले लेगा। आपका जो भी लोकेशन होगा वो लोकेशन इस तरह से मैप कर लेना है अच्छे से। ये वर्क प्लेस डिटेल इस तरह से कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं सही लोकेशन देने के बाद इसमें कॉन्फर्म पर क्लिक कर लेना होगा। कॉन्फर्म पर क्लिक करने के बाद इस तरह से वर्क प्लेस डिटेल भी कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं वर्क प्लेस डिटेल कंप्लीट हो चुका है। अभी यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर मैपिंग, यहाँ पे मैपिंग मैप पे क्लिक कर लेंगे। मैप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो भी एरिया का डिस्ट्रीब्यूटर होगा पिन कोड का, वो डिस्ट्रीब्यूटर नंबर का यहाँ पे कोड डाल देना होगा। और इसमें डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है तो I don't know any distributor पे क्लिक कर सकते हो। और इसमें हम डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर को यहाँ पे टाइप कर देंगे और यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर लेंगे। आपका जो भी डिस्ट्रीब्यूटर होगा डिस्ट्रीब्यूटर का नाम आ जाएगा। इसमें कॉन्फर्म पर क्लिक कर लेना होगा और इस तरह से डिस्ट्रीब्यूटर भी मैपिंग हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं। और अभी यहाँ पे पैन कार्ड को स्कैन करना होगा। यहाँ पर स्कैन पे हम क्लिक कर लेंगे। स्कैन पे क्लिक करने के बाद इस तरह से पैन कार्ड को स्कैन कर लेना है। पूरा डिटेल आ जाएगा, कोई भी फिलअप नहीं करना होगा। इसमें कॉन्फर्म एंड कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद मोबाइल नंबर पे ओटीपी चला आएगा। ओटीपी को यहाँ पर एंटर करना होगा। सिक्स डिजिट ओटीपी को एंटर करके सबमिट पर क्लिक करना होगा। सबमिट पर क्लिक करने के बाद congratulation your eligible for loan करके ऑप्शन आ जाएगा। इसमें कंटिन्यू विथ रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद इसमें प्रूफ ऑफ एड्रेस को स्कैन करना होगा। अभी यहाँ पे पैन कार्ड डिटेल हमने भर लिया है। अभी यहाँ पे प्रूफ ऑफ एड्रेस, इसमें आधार कार्ड भी दे सकते हैं, वोटर आईडी कार्ड वगैरह, ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह। हम आधार कार्ड को स्कैन कर लिया है। फ्रंट साइड और बैक साइड स्कैन करने के बाद इस तरह से आ जाएगा। सिर्फ कॉन्फर्म एंड कंटिन्यू पर यहाँ पे हमने क्लिक कर लिया है। स्कैन कर लेने के बाद और यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से प्रूफ ऑफ एड्रेस भी कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे बैंक डिटेल भरना होगा। इसमें प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। स्कैन करना है तो स्कैन भी कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे ऐड कर लेंगे, आप खुद से ऐड कर लेंगे। यहाँ पे हम ऐड पर क्लिक कर लेंगे, ऐड बैंक अकाउंट पर, और यहाँ पे कोई सा भी एक बैंक अकाउंट का यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे हमने N S D L payment bank को सिलेक्ट कर लिया है और इसमें अकाउंट नंबर टाइप कर देंगे, I F C code type कर देंगे, सेविंग करंट अकाउंट सिलेक्ट करके कॉन्फर्म एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पे कॉन्फर्म हम कंटिन्यू पर क्लिक कर लिया है, कॉन्फर्म एंड कंटिन्यू। और अगर स्टेटमेंट अपलोड करना है स्टेटमेंट अपलोड कर सकते हैं, पासबुक अपलोड करना है तो पासबुक, कैंसिल चेकबुक अपलोड करना है तो कैंसिल चेकबुक, और यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे हमने पासबुक को सिलेक्ट किया है। इस तरह से फ़ोटो कैप्चर करने के बाद सबमिट पर क्लिक कर लिया है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यह देखिए प्रूफ ऑफ एड्रेस और बैंक डिटेल भी कंप्लीट हो चुका है। अभी यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन को कंप्लीट करना होगा। इसमें प्रोसीड पर क्लिक कर लेंगे। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए सेल्फ डिक्लेरेशन को कंप्लीट करने के लिए पहले वीडियो करना होगा, फिर दुकान के सामने खड़ा होगा फोटो, फिर अंडर बेड की फोटो और सबमिट डिक्लेरेशन पे क्लिक करना होगा। पहले रिकॉर्ड वीडियो पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे प्रोसीड टू रिकॉर्ड वीडियो पर क्लिक करने के बाद इस तरह से रिकॉर्ड कर लेना है। मेरा नाम ये है, मेरा मोबाइल नंबर ये है और मैं spice money से काम करना चाहता हूँ। इस तरह से बोलने के बाद ये वीडियो को इस तरह से ऐड कर लेना है। और यहाँ पे देख सकते हैं वीडियो को इस तरह से लाइव रिकॉर्ड करने के बाद यहाँ पे शॉप के सामने एक खड़ा होके दुकान के सामने इस तरह से फ़ोटो को लेना होगा। फ़ोटो कैप्चर फ़ोटो करने के बाद इसमें इस तरह से अपलोड कर लेना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं फ़ोटो दुकान के सामने खड़ा होके फ़ोटो खींचने के बाद इसमें आप यहाँ पे दुकान के अंदर एक बैठ के फ़ोटो को लेना होगा। इस तरह से बैठने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से बैठने के बाद फ़ोटो को लेना होगा। बैठ के एक फ़ोटो कैप्चर करना होगा। पहले लाइव वीडियो बनाना होगा और फिर दुकान के सामने खड़ा होके फिर दुकान के अंदर बैठ के फ़ोटो लेना होगा। Self declaration submit self declaration पे क्लिक करना होगा। इसमें सबमिट डिक्लेरेशन पे क्लिक करने के बाद ये अपलोड हो जाएगा सबमिट डिक्लेरेशन। ये देखिए सेल्फ डिक्लेरेशन भी कंप्लीट हो चुका है। अभी अदर्स डिटेल को कंप्लीट करना होगा। प्रोसीड पर हम क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे कोई से भी एक बिजनेस को हम सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आईआईबीएफ का सर्टिफिकेट है तो येस, यहाँ पे नो आईआरडीआई का सर्टिफिकेट है तो येस नो यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। और कोई सा भी एक यहाँ पे बिजनेस टाइप का यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, मेरिट अनमेरिट यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो और इसमें हाईएस्ट क्वालिफिकेशन वगैरह सिलेक्ट कर सकते हो इस तरह से। और इसमें कौन सा शॉप ओनर या रेंट वो सिलेक्ट कर सकते हो। और इसमें यहाँ पर देख सकते हैं कितने साल से वो बिजनेस करते हैं, रन वगैरह करते हैं, वो सिलेक्ट करके यहाँ पे नो डिजिटल पेमेंट हम सिलेक्ट कर लिया है। इसमें जो भी नोमिनो का नाम है वो नोमिनो का नाम रखना है, वो नोमिनो का क्या रिलेशन है वो रिलेशन टाइप इसमें सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे कौन सा आईडी किया है, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर ने आईडी बनाया है। यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर सिलेक्ट करके डिस्ट्रीब्यूटर का कोड हम यहाँ पर डाल देंगे इस तरह से। यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर ने आईडी बनाया है इसलिए यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर का आईडी नंबर इसमें इस तरह से डालने के बाद कॉन्फर्म एंड कंटिन्यू पर हम क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कॉन्फर्म एंड कंटिन्यू और इस तरह से पूरा डिटेल यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं spice money का आईडी रजिस्ट्रेशन हमने पूरा कर लिया है। अब यहाँ पे हम सबमिट पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं हमने सबमिट पर क्लिक कर लिया है और डिटेल सबमिट सक्सेसफुल हो चुका है, अधिकारी रजिस्ट्रेशन हो चुका है। इसमें देख सकते हैं रिफ्रेश स्टेटस वगैरह चेक कर सकते हैं यहाँ से इस तरह से क्लिक करके। और यहाँ पर देखिए हमने एप्लीकेशन सबमिट कर दिया है। सबसे पहले यहाँ पे हेल्प का ऑप्शन होगा, यहाँ पे क्लिक करना होगा और आपका जो भी डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर होगा यहाँ पे शो करेगा, इसमें कॉल करके अप्रूव करना होगा। पहले आपका जो भी रजिस्ट्रेशन करने के बाद इस तरह से हमने रिफ्रेश कर लिया है। देखिए कोई भी अप्रूव नहीं हुआ है अभी। यहाँ पर देख सकते हैं हमने सबमिट किया है। अभी यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूटर अप्रूव करेगा और यहाँ पे spice money ID password send करके अभी दे देगा। तो पहले डिस्ट्रीब्यूटर को कॉल करके यहाँ पे आईडी को अप्रूव कर लेना है। पहले हमने डिस्ट्रीब्यूटर का अभी आईडी को ओपन कर लिया है और माई लीड पे जाएंगे हम। माई लीड पे जाने के बाद इस तरह से नाम आ जाएगा। यहाँ पर देखिए न्यू लीड पर और यहाँ पर नाम पे हम क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद सारी डिटेल को हम चेक कर लेंगे, basic information, work place detail, PAN card detail वगैरह सारी डिटेल यहाँ से रिजेक्ट करना है तो रिजेक्ट भी कर सकते हैं हम और अप्रूव करना है तो अप्रूव भी हम कर सकते हैं। यहाँ पे अप्रूव पर हम क्लिक कर लेंगे और इस तरह से यहाँ पर देखिए और सबमिट बाय पार्टनर पे क्लिक करने के बाद पेंडिंग में क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए पेंडिंग हो रहा है। अभी यहाँ पर देखिए रिफ्रेश स्टेटस पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन अप्रूव बाय डिस्ट्रीब्यूटर और इस तरह से यहाँ पर देखिए डिस्ट्रीब्यूटर हमने अभी अभी अप्रूव करके दिया है। और ये रिफ्रेश स्टेटस पे क्लिक करने के बाद इस तरह से रिफ्रेश हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूटर अभी यहाँ पे spice money आईडी को अप्रूव कर देगा, आईडी पासवर्ड मिल जाएगा। और यहाँ पर देखिए फिर से दोबारा से रिफ्रेश स्टेटस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमने सबमिट किया है, डिस्ट्रीब्यूटर आप अप्रूव कर दिया है। अभी spice money ने आईडी पासवर्ड यहाँ पे मैसेज में सेंड करके दिया देगा। यहाँ पर देख सकते हैं application approve by spice money, यहाँ पे spice money अभी अप्रूव करके देगा। यह देखिए रिफ्रेश स्टेटस पे क्लिक करने के बाद spice money ने आईडी पासवर्ड सेंड करके दिया है। यहाँ पर देख सकते हैं हमने सबमिट किया है, सबमिट हो चुका है, सक्सेसफुली सबमिट। और यहाँ पर देख सकते हैं application approve by distributor, distributor ने अप्रूव कर लिया है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए application approve by spice money, spice money ने आईडी पासवर्ड सेंड करके दिया है। यहाँ पर देख सकते हैं अभी लॉगिन विद योर आईडी पर क्लिक करके यहाँ पे आईडी पासवर्ड देखिए हम लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए ऊपर में आईडी पासवर्ड भी आ चुका है। हम आप सभी को यहाँ पर spice money का आईडी को रजिस्ट्रेशन करके दिखाया है लाइव प्रोसेस। और चैनल को ज़रूर आपको सब्सक्राइब करके रखना होगा और भी हम वीडियो लेके आएंगे, इसलिए यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से अप्रूव हो चुका है। यहाँ पर देखिए आईडी और पासवर्ड, लॉगिन आईडी और पासवर्ड आ चुका है spice money का। और इस तरह से आईडी को रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।